Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित फ़र्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने दोस्तों 21 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें 22 नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, कुल 75 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। अगर आपने पिछले 21 मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो परीक्षा नज़दीक है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा। फ़र्स्ट ग्रेड मॉडल पेपर के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। इसमें देखिए, महाभारत के अनुसार किस महाजनपद में पांडवों ने अज्ञातवास के समय जीवन यापन किया था? महाभारत के अनुसार किस महाजनपद में पांडवों ने अज्ञातवास के समय जीवन यापन किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मत्स्य महाजनपद में दोस्तों जीवन यापन किया था पांडवों ने अज्ञातवास के समय। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पे सूरसेन जनपद में सम्मिलित भूभाग था। सूरसेन जनपद में सम्मिलित भूभाग था, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सूरसेन जनपद में दोस्तों भरतपुर, धौलपुर और करौली ये आते हैं दोस्तों सूरसेन जनपद में। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही। तीन नंबर प्रश्न है, महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? दोस्तों महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित है वो कौन था? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चक्रपाणि मिश्र, ठीक है दोस्तों, चक्रपाणि मिश्र, चंद्रधर, चंद्रमौली मिश्र, ये दोस्तों दरबारी पंडित नहीं थे। रामचरण है ये दरबारी पंडित था। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चार नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नसीराबाद अजमेर में दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम हुई थी। यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीस मई को दोस्तों अजमेर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पाँच नंबर का प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में देसी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को अपने अंग के रूप में अपनाया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में देसी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को अपने अंग के रूप में अपनाया? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हरिपुरा अधिवेशन में, हरिपुरा अधिवेशन में। तो यहाँ पर अपना तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये हरिपुरा अधिवेशन है, ये उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था, ठीक है।
तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। सिक्स नंबर का प्रश्न है, कौन सा एक लोकगीत राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का नहीं है? तो कौन सा एक लोकगीत राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का नहीं है? देखिए दोस्तों यहाँ पे पटेलिया, बिछियो और लालर, ये तीनों दोस्तों लोकगीत है, ये पर्वतीय क्षेत्र के हैं। लेकिन यहाँ पे जो कुर्जा है, ठीक है दोस्तों, कुर्जा प्रवासी पक्षी है, ये आप सभी को पता है, ठीक है। प्रवासी पक्षी को आधार बनाकर है वियोगिनी स्त्री, यानी कि जो अपने पति की याद में दोस्तों ये एक गीत गाया जाता है, कुर्जा एक मारो भंवर मिलायो ये, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये पर्वतीय क्षेत्र का गीत नहीं है। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने किया? राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये वैज्ञानिक विभाजन किया था दोस्तों किसने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आनंद कुमार स्वामी ने दोस्तों राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले विभाजन किया था, ठीक है। यहाँ पे आपको याद रखना है, इनकी पुस्तक है राजपूत पेंटिंग, ठीक है, राजपूत पेंटिंग्स इनकी पुस्तक का नाम है और उन्नीस सौ सोलह में इस पुस्तक का दोस्तों विमोचन किया गया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सूर्य मंदिर गुर्जर प्रतिहार वास्तुशैली का नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर है गुर्जर प्रतिहार वास्तुशैली का नहीं है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार चौमा का शिव मंदिर। चार चौमा का शिव मंदिर है, ये गुर्जर प्रतिहार वास्तुशैली का नहीं है और ये प्रश्न काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। ये कोटा में स्थित है चार चौमा का शिवालय, ये गुप्तकालीन प्राचीन शिव मंदिर में दोस्तों यहाँ पे चतुर्मुखी शिव प्रतिमा है। यहाँ पर देखिए किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, ओसिया का सूर्य मंदिर और गोटमांगल का दद्दी माता मंदिर है, ये तीनों दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वास्तु शैली के मंदिर हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर का प्रश्न है, कौन सा तत्वाद्य यंत्र नहीं है? तो दोस्तों कौन सा इसमें तत्वाद्य यंत्र नहीं है? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सतारा है, ये तत्वाद्य यंत्र नहीं है। बाकी देखिए यहाँ पे रवाज, जंतर और चौतारा, ये तीनों दोस्तों तत्वाद्य यंत्र हैं। सतारा क्या है? सतारा दोस्तों सुशीर वाद्य यंत्र है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। और ये बांसुरी, अलगोजा और सेनाई का मिश्रित रूप होता है। और जो ये सतारा वाद्य यंत्र है ये मुख्य रूप से जैसलमेर और बाड़मेर जिलों में बजाया जाता है। यहाँ पर इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन। दस नंबर प्रश्न है, वाद्य यंत्र टामक का संबंध किस क्षेत्र से है? वाद्य यंत्र टामक का संबंध है वो किस क्षेत्र से है? राइट आंसर हो जाएगा मेवात क्षेत्र से है। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, मेवात क्षेत्र से है ये, ठीक है।
आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे 11 नंबर का प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय के संदर्भ में धर्मगंज था। बताइए नालंदा विश्वविद्यालय के संदर्भ में धर्मगंज था तो दोस्तों क्या था? तो ये दोस्तों पुस्तकालय था। यहाँ पर 4 नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को बहुत कम लाइक करते हैं, रोजाना करीबन 4 से 5 हज़ार लोग हैं वो रोजाना टेस्ट दे रहे हैं। तो दोस्तों सभी के सभी मित्र है वो वीडियो को जरूर लाइक करें और जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो फटाफट सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि सिलेबस के अनुसार मैं आपको और भी कई क्लासें हैं वो करवाने वाला हूं जो आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होंगी। ठीक है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए जिसने भी लाइक नहीं किया है। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, लेख मैं नास्तिक क्यों हूँ लिखा गया था। लेख है मैं नास्तिक क्यों हूँ लिखा गया था, ये लिखा गया था दोस्तों भगत सिंह के द्वारा ये लेख है लिखा गया था। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे तेरह नंबर का प्रश्न है, गुप्त काल में मूर्तिकार किस शैली से प्रभावित होकर मूर्तियां बनाई? गुप्त काल में मूर्तिकार किस शैली से प्रभावित होकर मूर्तियां बनाई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मथुरा शैली से प्रभावित होकर मूर्तियां बनाई। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पे चौदह नंबर का प्रश्न है, किस चित्रकार को सीरी कलम की उपाधि अकबर द्वारा प्रदान की गई थी? किस चित्रकार को सीरी कलम की उपाधि अकबर द्वारा प्रदान की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अब्दुस समद। अब्दुस समद। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुस समद। पंद्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से किस मुगल राजकुमारी ने पाखी नाम से दीवान तैयार किया? निम्न में से किस मुगल राजकुमारी ने पाखी नाम से दीवान तैयार किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है औरंगजेब की पुत्री जेबुनिसा ने। ठीक है, औरंगजेब की पुत्री जेबुनिसा ने। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे पांच प्रश्न है वो इंग्लिश से संबंधित अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। दोस्तों यहाँ पे देखिए, fill in the blank with the word opposite in meaning. तो दोस्तों यहाँ पे अपने को अपोजिट है वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए ट्रांसपेरेंट, ठीक है दोस्तों ट्रांसपेरेंट। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, इसका हो जाएगा दोस्तों देखिए ओपाक्यू। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए चेंज द वॉइस. तो दोस्तों यहाँ पे अपने को चेंज करना है, सेंटेंस यहाँ पे दे रखा है rain have delayed the arrive sorry arrival of the Shatabdi Express. Rains have delayed the arrival of the Shatabdi Express. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है the arrival of the Shatabdi Express has been delayed due to rains. तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, fill in the blank with correct determiners. दोस्तों यहाँ पे अपने को डिटर्मिनर का प्रयोग करना है खालिस्तान में। तो देखिए I don't have money to buy a huge house. तो दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें राइट आंसर आएगा दोस्तों वो है enough, enough money to buy, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों चूज करेक्ट सिनोनिम, समानार्थक शब्द अपने को यहाँ पर बताना है। लार्ज, लार्ज का मतलब क्या होता है, बड़ा, ठीक है, और इसका समानार्थक शब्द क्या हो जाएगा, ह्यूज, तो इसका भी मतलब क्या होता है, बड़ा या विशाल। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए the correct word formation after using the prefix, यानी कि अपने को यहाँ पर है प्री उपसर्ग का कोई शब्द बताना है जो सही हो। तो दोस्तों वो है इसमें देखिए इसमें जो सही उपसर्ग लगा हुआ है वो लगा हुआ है दोस्तों देखिए प्री ओडेमेंड, ठीक है, प्री ओडेमेंड। तो ये है दोस्तों इसमें उपसर्ग सही लगा हुआ है, इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। अब यहाँ पे अपन हिंदी व्याकरण के पांच प्रश्न पढ़ेंगे, जो भी मैं आपको करवा रहा हूँ ऐसा कैसा ही पेपर आने वाला है, एक बार फिर से बता देता हूँ मैं आपको, ठीक है। पांच प्रश्न हिंदी व्याकरण के, पांच प्रश्न इंग्लिश के, पांच प्रश्न जनरल साइंस के, पांच प्रश्न मैथ के, पांच प्रश्न रीजनिंग के, पंद्रह प्रश्न स्कूल मैनेजमेंट के, तो पांच प्रश्न राजस्थान भूगोल के, पांच प्रश्न राजस्थान कला संस्कृति के, पांच प्रश्न करंट अफेयर के। तो ये सारे पैटर्न के अनुसार ही है ये, ठीक है। आगे देखिए प्रेरणास्पद शब्द का संधि विच्छेद होगा। तो दोस्तों इसका संधि विच्छेद हो जाएगा वो है दोस्तों प्रेरणा प्लस आस्पद, प्रेरणा प्लस आस्पद। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा और इसमें दीर्घ स्वर संधि का इसमें क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। आगे देखिए बाईस नंबर का प्रश्न है, मोक्ष की इच्छा रखने वाला वाक्यांश हेतु सार्थक शब्द है। मोक्ष की इच्छा रखने वाला वाक्यांश हेतु सार्थक शब्द है, तो वो कौन सा है, राइट आंसर हो जाएगा वो है मुमुक्षु, मोक्ष की इच्छा रखने वाला। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर का प्रश्न है, निश्चिंतता मूल शब्द में जुड़े उपसर्ग प्रत्यय सही है। निश्चिंतता मूल शब्द में जुड़े उपसर्ग और प्रत्यय सही है। तो दोस्तों इसके अंतर्गत देखिए नि है तो क्या है, उपसर्ग है, चिंत है वो दोस्तों इसमें मूल शब्द है और ता है इसमें प्रत्यय है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौबीस नंबर का प्रश्न है, उज्ज्वल शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। उज्ज्वल शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो दोस्तों उत प्लस ज्वल हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें व्यंजन संधि का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, ठीक है।
आगे देखिए यहाँ पर है पच्चीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद है, ठीक है, और यहाँ पर ये जो पहला, दूसरा और तीसरा ये तीनों शब्द हैं वो बिल्कुल सही दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए वेंडलिज्म, तो इसका मतलब बर्बरता होता है, बर्बर नहीं होता, बर्बरता होता है। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, इसमें ये सही नहीं है ये। आगे देखिए यहाँ पे छब्बीस नंबर का प्रश्न है, भारतीय संविधान, देखिए पांच प्रश्न पॉलिटिकल साइंस से संबंधित पूछे जाएंगे। भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया? तो दोस्तों यह अधिनियमित किया गया संविधान सभा द्वारा। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, संविधान सभा द्वारा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है, तो दोस्तों ये निहित है किसमें? तो ये राष्ट्रपति में निहित है दोस्तों। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति में ये क्या है, निहित है। आगे देखिए अट्ठाईस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से अनन्य अधिकार लोकसभा को है? निम्नलिखित में से कौन से अनन्य अधिकार है लोकसभा को है? दोस्तों चार कथन है वो यहाँ पर दे रखे हैं। दोस्तों देखिए धन विधेयकों को पेश करना बिल्कुल सही है, ये अनन्य अधिकार लोकसभा को है, ठीक है, धन विधेयक को पेश करना, ठीक है, और धन विधेयक सर्वप्रथम दोस्तों लोकसभा में ही पेश किया जाता है। देखिए आपातकाल का अनुसमर्थन करना ये गलत हो जाएगा। मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करना, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करना ये बिल्कुल सही है, ये अधिकार है, ये लोकसभा को है। राष्ट्रपति के उपयोग, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग लगाना ये इसमें गलत हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे पहला और तीसरा ये इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, एक और तीन इसमें क्या है, सत्य है। आगे देखिए सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय स्थान प्रदान करता है। सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय स्थान प्रदान करता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ उनतीस है, अनुच्छेद एक सौ उनतीस है। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीस नंबर प्रश्न है, भारत के नियंत्रण नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग के वेतन तथा सेवा शर्तों को कौन निर्धारित करता है? भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के वेतन तथा सेवा शर्तों को कौन निर्धारित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भारतीय संसद। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा भारतीय संसद। इकतीस नंबर का प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा राजस्थान में किस स्थान पर M S M E technology park की स्थापना करने की घोषणा की गई?
हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा राजस्थान के किस स्थान पर एमएसएमई टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना करने की घोषणा की गई? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दौसा। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दौसा। अब पांच प्रश्न है वो अपने करंट अफेयर से संबंधित प्रारंभ हो चुके हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों दो आगे 31 जनवरी 2022 तक राजस्थान सौर ऊर्जा क्षमता में कितने मेगावाट की क्षमता हासिल कर चुका है? 31 जनवरी 2022 तक राजस्थान सौर ऊर्जा क्षमता में कितने मेगावाट की क्षमता हासिल कर चुका है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दस हज़ार पाँच सौ छप्पन मेग, दस हज़ार पाँच सौ छः मेगावाट। दस हज़ार पाँच सौ छः मेगावाट की क्षमता हासिल कर चुका है राजस्थान सौर ऊर्जा क्षमता में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2022 के तहत राजस्थान के किस जिले को सम्मानित किया गया? राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2022 के तहत राजस्थान के किस जिले को सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है नागौर जिले को सम्मानित किया गया। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नागौर जिले को सम्मानित सम्मानित किया गया। आगे देखिए चौंतीस नंबर का प्रश्न है, हाल ही में राज्य के किस स्थान पर नरेगा कार्यों के दौरान खुदाई में मध्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं? हाल ही में राज्य के किस स्थान पर नरेगा कार्यों के दौरान खुदाई में मध्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जमवारामगढ़ में। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, जमवारामगढ़ में। आगे देखिए पैंतीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान सिलिकोसिस पॉलिसी 2019 के तहत पीड़ित की मृत्यु होने की दशा में परिवार को कितनी सहायता प्रदान की जाती है? राजस्थान सिलिकोसिस पॉलिसी 2019 के तहत पीड़ित की मृत्यु होने की दशा में परिवार को कितनी सहायता प्रदान की जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दो लाख रुपए की सहायता प्राप्त की जाती है दोस्तों। राइट आंसर इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। छत्तीस नंबर का प्रश्न है, देखिए अब अपने प्रश्न राजस्थान भूगोल से संबंधित प्रारंभ हो चुके हैं। राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल प्राचीनतम है? राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल प्राचीनतम है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अरावली पर्वतीय अंचल, अरावली पर्वतीय अंचल। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए सैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे डी ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। दोस्तों ये थोंटवेट का जलवायु वर्गीकरण है, ठीक है, कोपेन का नहीं है, थोंटवेट का जलवायु वर्गीकरण है डी ए डब्ल्यू, ठीक है। और ये बताइए इसके अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं? तो दोस्तों इसमें देखिए उष्ण आर्द्र जलवायु प्रदेश के जिले आते हैं और इसके अंतर्गत है दोस्तों सिरोही, पूर्वी जालोर, अजमेर, पाली, बूंदी, चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर, अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर, काफ़ी सारा क्षेत्र है वो इसके अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे बूंदी सवाई माधोपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही।
अड़तीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए पशु गणना 2003 के अनुसार राजस्थान में पशु घनत्व एवं सबसे अधिक पशु घनत्व वाला जिला है। दोस्तों देखिए 2003 का पूछा है, ठीक है, और दोस्तों 2012 का भी याद करना है और दो जो अभी बीसवीं पशु गणना हुई है उसका भी आपको याद करना है, ठीक है। तो पशु गणना 2003 के अनुसार राजस्थान में पशु घनत्व एवं सबसे अधिक पशु घनत्व वाला जिला है। तो दोस्तों देखिए 144 पशु घनत्व है और जिला है डूंगरपुर। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। राज्य में 2012 में उन्नीसवीं पशु गणना हुई थी, ठीक है, और उस समय पशु घनत्व था दोस्तों 169 है, ठीक है, और 20वीं पशु गणना में दोस्तों जो पशु घनत्व है वो है 166 है, ठीक है, यानी कि कमी हुई है, कितने की, तीन की कमी हुई है। तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए कथन ए और कारण आर दिया गया है, बताना है कि कौन सा सही है। राजस्थान का दूसरा जस्ता शोधन संयंत्र अल चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में स्थापित किया जा रहा है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, ठीक है। कारण आर देखिए, चित्तौड़गढ़ जिले में जस्ता अयस्क भंडार प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों कथन भी सही है और कारण भी क्या है, सही है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में 2011 में राज्य के औसत लिंगानुपात से कम लिंगानुपात रखने वाले कितने जिले हैं? राजस्थान में 2011 में राज्य के औसत लिंगानुपात से कम लिंगानुपात रखने वाले कितने जिले हैं? दोस्तों राज्य का औसत लिंगानुपात 928 है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पंद्रह। तो यहाँ पर चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह। आगे देखिए अब अपने जनरल साइंस से संबंधित प्रश्न है वो प्रारंभ हो चुके हैं। देखिए दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं तो दोस्तों विद्युत जनित्र द्वारा, विद्युत जनित्र द्वारा। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित का मिलान करें एवं सही विकल्प का चयन कीजिए। दोस्तों सुमेलित करना है अपने को, यहाँ पर बताना है दोस्तों कौन से किसका क्या सूत्र है, किसका क्या सूत्र है वो अपने को यहाँ पर बताना है, ठीक है। दोस्तों देखिए ठोस कार्बन डाइऑक्साइड किसको बोलते हैं? दोस्तों ठोस के कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं शुष्क बर्फ को, ठीक है, शुष्क बर्फ है ये, वर्ष नहीं है बर्फ, ठीक है। शुष्क बर्फ को बोलते हैं दोस्तों ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है।
और देखिए कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट ये दोस्तों किसको बोलते हैं? ये बोलते हैं दोस्तों संगमरमर को, ठीक है। और कार्बोनिक एसिड, कार्बोनिक एसिड है ये दोस्तों सोडा वाटर को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? सोडा वाटर को। और सोडियम बाइकार्बोनेट ये बेकिंग सोडा को बोलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दो तीन चार एक, दो तीन चार एक। देखिए यहाँ पे कूट भाषा में नहीं दे रखा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ दो तीन चार एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, गोताखोरों द्वारा गहरे समुद्र में सांस होने के लिए ऑक्सीजन के साथ किस गैस को मिश्रित किया जाता है? गोताखोरों द्वारा गहरे समुद्र में सांस होने के लिए यानी कि सांस लेने के लिए ऑक्सीजन के साथ किस गैस को मिश्रित किया जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन के साथ दोस्तों हीलियम गैस का मिश्रित किया जाता है। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न है, जिस प्लास्टिक पॉलिस्ट से खिलौने कटोरी आदि बनाई जाते हैं उसका नाम है। जिस प्लास्टिक पॉलिस्ट से खिलौने कटोरे आदि बनाए जाते हैं उन उसका नाम है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, उसका नाम है दोस्तों वो है पॉलीस्टाइरीन, पॉलीस्टाइरीन। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इलेक्ट्रॉनों की हानि के रूप में दोस्तों परिभाषित किया गया है। यहाँ पर चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे छियालीस नंबर का प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला में सबसे निचला स्तर है। खाद्य श्रृंखला में सबसे निचला स्तर है तो वो कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए सबसे निचला स्तर की मैं बात करूं तो दोस्तों वो है उत्पादक। तो यहाँ पर इसमें तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्पादक, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, double A C A double C A C double A C. तो दोस्तों यहाँ पर अपने को खाली स्थान भरना है। अब देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा दोस्तों डबल ए के बाद में इधर सी आ रहा है सबके लास्ट में देखिए, ठीक है। डबल ए के बाद में क्या आ रहा है? सी आ रहा है, तो डबल ए सी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा सेकंड नंबर में देखिए सी ए दिखाई दे रहा है, ठीक है, यानी कि ए से पहले क्या आ रहा है? सी आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चार का क्रम बन गया दोस्तों, C double A C, C double A C. तो यहाँ पे सी पहले में आएगा सी, फिर डबल ए, फिर सी, फिर दोस्तों सी डबल ए, फिर सी, फिर सी डबल ए सी, फिर सी डबल ए सी। तो यहाँ पे double C double A C इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यदि किसी कूट भाषा में दोस्तों देखिए इसको ये शब्द दे रखा है, इसको ये ऐसे लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो अपना एस ओ I L दे रखा है इसको कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देखिए सी को क्या लिखा है, पी लिखा है, सी को क्या लिखा है, पी लिखा है, ठीक है। और ओ को क्या लिखा है दोस्तों, ई ई लिखा है, ठीक है। तो ये जो सोयल शब्द है, ठीक है, ये जो सोयल शब्द है इसी को ऊपर वाला जो शब्द दे रखा है ना इसके अंदर से ही बनाया गया है। तो देखिए एस, एस दोस्तों ऊपर वाला शब्द देखिए चौथे नंबर पर है और इसको एस को क्या लिखा गया है, तो एस को एन लिखा गया है दोस्तों, ठीक है, क्या लिखा गया है, एन, ठीक है। उसी प्रकार ओ, ओ देखिए कितने नंबर पर है, पीछे से देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, पांचवें नंबर पर है दोस्तों ओ, ठीक है। तो इसमें से भी देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच, पांचवें नंबर पे ई आता है, ठीक है। तो यहाँ पर है एन ई, एन ई और उसके बाद में आई, आई देखिए ओ से ठीक पहले है, तो दोस्तों ओ से ठीक पहले यानी कि ई से एक पहले क्या आ जाएगा, जे, ठीक है। और एल, एल दोस्तों सेकंड लास्ट है तो के आ जाएगा इसका। तो एन ई जे के अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 49 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, यदि माइनस का अर्थ भाग है, प्लस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ घटाना और इंटू का अर्थ जोड़ना, तो निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही है? तो दोस्तों कौन सा समीकरण इसमें क्या है सही है? तो यहाँ पर देखिए उन्नीस भाग चार प्लस सॉरी उन्नीस भाग पाँच प्लस चार माइनस दो इंटू चार बराबर तेरह। तो दोस्तों ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पे देखिए जो ये निशान दे रखे हैं अपने को इसमें क्या करना है, चेंजेज करना है, और चेंजेज करेंगे तो दोस्तों अपना सीधा सा राइट आंसर निकल के आ जाएगा। यहाँ पर देखिए मैं आपको बताऊं इसमें, तो देखिए यहाँ पे उन्नीस भाग पाँच दे रखा है, तो जो भी है अपने इसके गणितीय चिन्ह को बदलेंगे तो भाग का अर्थ क्या है दोस्तों, भाग का अर्थ घटाना, तो उन्नीस माइनस पाँच, अब प्लस प्लस दे रखा है, प्लस का अर्थ क्या है तो दोस्तों प्लस का अर्थ गुणा है, तो इंटू चार, उसके बाद में माइनस, माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का अर्थ देखिए दोस्तों, माइनस का अर्थ भाग है तो भाग है दो, और इंटू का अर्थ क्या है तो इंटू का अर्थ है दोस्तों जोड़ना, प्लस दोस्तों इसमें चार आ जाएगा, ठीक है। अब सबसे पहले तो भाग दे लीजिए, भाग दोगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा, इसमें दो आ जाएगा, और पाँच को दो से मल्टीप्लाई कर लीजिए कितना हो जाएगा दस, ठीक है। तो यहाँ पे उन्नीस माइनस दस प्लस चार ये हो जाएगा दोस्तों इस पे।
ठीक है, तो यहाँ पर उन्नीस और चार कितने होते हैं, उन्नीस और चार होते हैं दोस्तों तेईस, और तेईस में से दस गए तो कितने बचे, तेरह। तो यहाँ पर बिल्कुल सही दे रखा है, यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन राइट आंसर। ये तो आपको दोस्तों सबको उठा उठा के देखना पड़ेगा, या आपकी किस्मत पहले में मिल जाए तो ठीक है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान रखना है। पचास नंबर प्रश्न है, यदि एक फल विक्रेता एक रुपये में छः नींबू की दर से नींबू खरीदता है, एक रुपये में दोस्तों छः नींबू की दर से नींबू खरीदता है तथा उसे 20% लाभ कमाने हेतु एक रुपये में कितने नींबू बेचने होंगे। तो दोस्तों 20% लाभ कमाना है तो एक बटा छः इंटू एक सौ बीस बटे सौ कर लीजिए। ठीक है, तो दोस्तों काट लीजिए इसको, छः दूनी बारह, ये बीस बार कट गया। ठीक है, तो बीस बटे सौ हो जाएगा। तो दोस्तों एक बटा पाँच यानी कि एक रुपये में पाँच नींबू बेचने होंगे। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। इक्यावन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, यदि वर्ग का क्षेत्रफल बाईस हज़ार पचास वर्ग मीटर है तो उसके वर्ण विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। यदि वर्ग का क्षेत्रफल बाईस हज़ार पचास वर्ग मीटर है तो उसके विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों उसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी, देखिए क्षेत्रफल बराबर दोस्तों डी स्क्वायर बटे टू बराबर दोस्तों यहाँ पर दे रखा है दोस्तों कितना दे रखा है, बाईस हज़ार पचास दे रखा है, तो बाईस हज़ार पचास इंटू दो दो हो जाएगा बराबर डी टू। तो बाईस हज़ार पचास को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों चौवालीस हज़ार सौ। ठीक है, कितना जाएगा चौवालीस हज़ार सौ आ गया। और ये क्या है, डी टू है, तो दोस्तों यानी कि डी स्क्वायर है। ठीक है, तो डी बराबर कितना होगा, तो ये चौवालीस हज़ार सौ है, ये किसका स्क्वायर है, ये दो सौ दस का स्क्वायर है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो सौ दस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, यदि एक घनाभ की तीन आयतन फलकों का क्षेत्रफल क्रमशः एक्स वाई जेड हो तो घनाभ का आयतन ज्ञात करो। तो दोस्तों घनाभ का आयतन है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों L into B into H, ठीक है, ये इसका सूत्र है घनाभ के आयतन का, लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई। ठीक है, तो यहाँ पर सीधा सा हो जाएगा, ये रूट में आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, एक्स वाई जेड। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा रूट एक्स वाई जेड। आगे देखिए, 6500 का 12% की दर से चार वर्ष के लिए सरल ब्याज ज्ञात कीजिए। दोस्तों चार वर्ष के लिए सरल ब्याज है वो अपने को यहाँ पर ज्ञात करना है। दोस्तों देखिए, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटे सौ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कितना दे रखा है, पैंसठ सौ इंटू दर कितनी है बारह प्रतिशत, समय कितना है चार वर्ष बटे सौ, काट लीजिए, जीरो से जीरो कट गया, पैंसठ इंटू बारह इंटू चार, ठीक है, पैंसठ इंटू बारह इंटू चार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें दोस्तों 3120। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा 3120। आगे देखिए चौवन नंबर का प्रश्न है, पाँच छः सात छः चार दो एक की माध्यिका बताइए। दोस्तों इसकी अपने को क्या करना है, माध्यिका बताना है। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों इसको अपन सबसे पहले क्या करेंगे, क्रम वाइज लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो चार पाँच छः छः सात, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी माध्यिका है वो इसमें हो जाएगी चार। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए निम्न समंकों से 250 और 300 के बीच प्रेक्षणों की संख्या ज्ञात कीजिए। दोस्तों यहाँ पर अपने को 250 और 300 के बीच प्रेक्षणों की संख्या है वो ज्ञात करनी है। देखिए एक तरफ मान दे रखा है, दूसरी तरफ है प्रेक्षणों की संख्या दे रखी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा, देखिए प्रेक्षणों की संख्या इसमें कितनी है, अड़तीस है, ठीक है, और 250 में, और 300 में कितनी है तो दोस्तों 15 है, ठीक है। तो सीधा सा है, तो यहाँ पे अपने को 250 और 300 के बीच में निकालनी है, तो अड़तीस में से 15 घटा दीजिए, अड़तीस में से 15 घटाओगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, तेईस, और ये, ये अपना राइट आंसर हो जाएगा तेईस, ठीक है। आगे देखिए छप्पन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक तरफ वर्ग अंतराल दे रखा है, दूसरी तरफ श्रेणी दे रखी है। तो यहाँ पे श्रेणी का माध्य ज्ञात करना है अपने को, क्या करना है, श्रेणी का माध्य ज्ञात करना है। तो दोस्तों इसका माध्य ज्ञात करोगे तो सीधा सा राइट आंसर आ जाएगा सैंतीस पॉइंट साठ। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। एक्स वाई ज्ञात करोगे तो निकल कर आ जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे zero point zero one zero two four घात में दोस्तों यहाँ पे एक सौ पंद्रह के बराबर मान होगा, तो दोस्तों इसका बराबर मान होगा वो है जीरो पॉइंट चार के, जीरो पॉइंट चार के बराबर होगा। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, इसको छोड़ दीजिए, ये सही से टाइप नहीं हुआ है। फिफ्टी नाइन नंबर प्रश्न है, चार अंकों की सबसे बड़ी से बड़ी संख्या, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो अट्ठासी से पूर्णतः विभाजित है। तो, तो दोस्तों चार अंकों की सबसे बड़ी से बड़ी संख्या है वो है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। अब जो अट्ठासी से पूर्णतः विभाजित हो दोस्तों इसमें अट्ठासी का भाग दे लीजिए, ठीक है। जो भी शेषफल बचे, जो भी शेषफल बचे दोस्तों अपने को उसका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। वो घटा देना है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से। तो दोस्तों अपन ने यहाँ पर भाग दिया तो अपना शेषफल बचा दोस्तों पचपन, कितना बचा पचपन, और नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में से अपने को पचपन घटाना है, तो पचपन घटाए तो दोस्तों निन्यानवे चवालीस बचा और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। ये जो निन्यानवे चवालीस है ये अट्ठासी से पूर्णतः विभाजित है।
साठ नंबर का प्रश्न है, चालीस छात्रों के एक समूह का समांतर माध्य सोलह वर्ष है तथा दूसरे समूह के साठ छात्रों का समांतर माध्य बीस है, तो सौ का सामूहिक समांतर माध्य होगा। तो सौ का सामूहिक समांतर माध्य होगा। दोस्तों सामूहिक समांतर माध्य अगर अपन निकाले तो चालीस इंटू सोलह, चालीस इंटू सोलह करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, छः सौ चालीस प्लस दूसरे का कितना दे रखा है साठ छात्रों का समांतर माध्य बीस है, साठ को बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा बारह सौ बटे दोस्तों कुल संख्या कितनी है सौ, तो यहाँ पे सौ। अब दोस्तों जोड़ लीजिए दोनों को, दोनों को जोड़ोगे तो दोस्तों अट्ठारह सौ चालीस आ जाएगा। अट्ठारह सौ चालीस बटे सौ यानी कि अट्ठारह पॉइंट चालीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर अपना इसमें अठारह पॉइंट चार वर्ष इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अब अपन पंद्रह प्रश्न स्कूल मैनेजमेंट से संबंधित पढ़ रहे हैं। देखिए, प्रबंध यह जानने की कला है कि क्या करना है तथा उसे करने की सर्वोत्तम एवं सुलभ तरीका क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है F W Taylor. F W Taylor यानी कि तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बासठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से सीरट R S C E R T का कौन सा अनुभाग अजमेर में अवस्थित है? बताइए कौन सा भाग है वो अजमेर में अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें शैक्षिक प्रौद्योगिकी अनुभाग। शैक्षिक प्रौद्योगिकी अनुभाग यह अजमेर में स्थित है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। याद रखना है दोस्तों, उन्नीस सौ तिहत्तर में मेहरोत्रा समिति की सिफारिश पर R S C E R T की स्थापना उदयपुर में की गई थी। इसके अंतर्गत नौ विभाग सम्मिलित है। आगे देखिए यहाँ पर तिरसठ नंबर प्रश्न है, प्रारंभिक शिक्षा और संपूर्ण गुणवत्ता पर, पर, प्रबंधित शिक्षा में प्रमुख अंतर नहीं है। प्रारंभिक शिक्षा और संपूर्ण गुणवत्ता पर, प्रबंधित शिक्षा में प्रमुख अंतर नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रमुख अंतर है वो कौन सा नहीं है। देखिए यहाँ पर आपको मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ, यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा की गुणवत्ता के लिए उत्तरदायी प्रत्येक व्यक्ति हैं, जबकि गुणवत्ता प्रतिबंध प्रबंधित शिक्षा की गुणवत्ता के लिए विद्यालय के कर्मचारी उत्तरदायी हैं। ये गलत हो जाएगा दोस्तों। देखिए विद्यालय के कर्मचारी नहीं दोस्तों, शिक्षा की गुणवत्ता के लिए प्रत्येक व्यक्ति है वो इसके लिए उत्तरदायी है, विद्यालय के ही नहीं है। तो यहाँ पर तीसरा सॉरी चौथा नंबर का ऑप्शन है वो गलत दे रखा है, अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चौंसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे साला मानचित्रण के नजरी नक्शे में, यहाँ पर ये दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला है, ये वाला निशान है, ठीक है, ये आर है, ये इसको काट दीजिए, ये वाला निशान है। साला मानचित्र के नजरी नक्शे में ये जो निशान है, ये चिन्ह है, ये व्यक्त करता है, तो ये किसको व्यक्त करता है दोस्तों? ये उच्च प्राथमिक विद्यालय को ये चिन्ह चिन्हित करता है। तो यहाँ पर अपना चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, आगे देखिए, राज्य स्तर की वह संस्था कौन सी है जो शिक्षा अधिकारियों को नेतृत्व क्षमता संवृद्धि हेतु प्रशिक्षण देती है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है दोस्तों देखिए S I E M A T, ठीक है, यानी कि state institute for education management and training, यानी कि दोस्तों इसकी जो स्थापना है वो दोस्तों त्रिस्तरीय है और गोनेर जयपुर में इसकी स्थापना की गई है। राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बालिका शिक्षा फाउंडेशन की स्थापना कब हुई? बालिका शिक्षा फाउंडेशन की स्थापना दोस्तों कब हुई? तो दोस्तों उन्नीस सौ पचानवे में बालिका शिक्षा फाउंडेशन की स्थापना हुई। दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तीस मार्च उन्नीस सौ पचानवे को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बालिका शिक्षा फाउंडेशन की स्थापना जयपुर में की गई थी। आगे देखिए सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न है, आरटीआई अधिनियम दो हज़ार नौ के तहत प्राथमिक कक्षाओं हेतु कितने घंटे या दिन प्रतिवर्ष शिक्षण हेतु निर्धारित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आठ सौ घंटे दो सौ बीस दिन। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, एकलव्य व मीरा पुरस्कार में राज्य सरकार अब कितनी राशि दी जाएगी? राज्य स्तर पर दोस्तों कितनी राशि दी जाएगी एकलव्य व मीरा पुरस्कार में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बाईस हजार रुपये की राशि दी जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे सिक्सटी नाइन नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए, बालकों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ में निम्न में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? तो बताइए किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा पर दोस्तों ध्यान नहीं दिया गया है। छह से चौदह वर्ष का ही दिया गया है, ठीक है, चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा पर ध्यान नहीं दिया गया। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सत्तर नंबर प्रश्न है, नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में एक छात्र ने अपनी मातृभाषा के साथ किस न्यूनतम कक्षा तक पढ़ाया जाना चाहिए? नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में एक छात्र ने अपनी मातृभाषा के साथ किस न्यूनतम कक्षा तक पढ़ाया जाना चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कक्षा पाँच तक। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा कक्षा पाँच तक, ठीक है। आगे देखिए इकहत्तर नंबर प्रश्न है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा कौन सी पत्रिका प्रकाशित नहीं की जाती? कौन सी पत्रिका प्रकाशित नहीं की जाती? दोस्तों बोर्ड जनरल, दिशा और गार्गी, ये तीनों पत्रिका है वो प्रकाशित की जाती है, लेकिन शिविरा पत्रिका है ये प्रकाशित नहीं की जाती, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, प्रबंध प्रबंधन का भविष्य किसे कहा जाता है? प्रबंधन का भविष्य दोस्तों निर्णयन को कहा जाता है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने किसे रीढ़ की हड्डी स्वीकार किया? राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने किसे रीढ़ की हड्डी स्वीकार किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रभावी पर्यवेक्षण को रीढ़ की हड्डी स्वीकार किया। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
चौहत्तर नंबर प्रश्न है, एक नेतृत्वकर्ता के सामान्य रूप में क्या कार्य है? एक नेतृत्वकर्ता के सामान्य रूप में क्या कार्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए शिक्षकों को निर्देश देना, सभी स्टाफ के सहयोग से विद्यालय विकास योजना तैयार करना, विद्यालय में अनुशासन रखना, ये सभी एक नेतृत्वकर्ता के सामान्य रूप के कार्य हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान में प्रशिक्षण दिया जाता है। तो दोस्तों इसमें प्रशिक्षण दिया जाता है माध्यमिक स्तर के वरिष्ठ शिक्षकों को, माध्यमिक शिक्षा प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य को, प्रधानाध्यापक या प्रधानाचार्य को, व्याख्याताओं का, व्याख्याताओं को। तो दोस्तों इन सभी को प्रशिक्षण दिया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने आपको ये मॉडल पेपर नंबर बाईस है वो कंप्लीट करवा दिया है फ़र्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर के सिलेबस के अनुसार। पेपर कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और अगर आपने पिछले मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा फ़र्स्ट ग्रेड मॉडल पेपर के नाम से, वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।